भाजपा को तो ना मुसलमानों ने पहले दिया है और ना अब दे रही है। ठोकर हमारे मारे जा रही है, मस्जिद हमारी तोड़ी जा रही है।
इन्होंने बात करी ठोकर मारी जाती है, यूपी में कौन सी ठोकर मारी गई थी, वो तो दिल्ली का हादसा था, है ना, और उनपे एक्शन भी हुआ है। और जो एक व्यक्ति अपनी दुकान के अंदर हनुमान चालीसा का पाठ कर रहा था, उसको दुकान के अंदर घुस के मारा था, उस पर नहीं बोल के गए, वो भाग गए।
आएगा मोदी, चाहे चार सौ नहीं आए तीन सौ आए।
देश के विपक्ष को मिर्ची क्यों लग
विपक्ष को लगाई, चोर है ना विपक्ष वाले।
कांग्रेस जो है अपने पैर पर कुल्हाड़ी मारती जा रही है, मारती जा रही है, और एक दिन ऐसा आएगा खत्म हो जाएगी। कांग्रेस ये कह रही है कि संपत्ति पे जो है सभी का अधिकार है। अरे भैया, हमने अपनी मेहनत से कमाया, लोगों ने अपनी मेहनत से कमाया, जो काम चोर है अब वो चीज उसको भी दे दोगे तो काम चोरी तो काम चोरी रहेगा।
सत्तर सालों में शौचालय नहीं बना पाए थे हम, और साढ़े अठारह हजार गांव ऐसे थे जहां बिजली के खंभे नहीं थे, वो चीज किसी को दिखाई नहीं दी, मजाक बनाया विपक्षियों ने।
ये मोबाइल मेरा है ना, ऐसे कैसे बांट देगा कोई? पंद्रह लाख कहाँ है?
जनधन खाते पंद्रह लाख के लिए नहीं खोले गए थे साहब, मैं आपको बता देता हूँ।
पंद्रह दिन पहले मोदी जी ने भरे मंच पे घोषणा की कि अगर बाबा साहब खुद भी जमीन पे दोबारा आ जाएं तो वो भी संविधान को नहीं बदल सकते।
मुसलमान भी अब आ, कहा जा रहा है भाजपा को वोट कर रहा है, तो क्या मुसलमानों के बीच क्या माहौल है वहाँ?
भाजपा को तो ना मुसलमानों ने पहले दिया है और ना अब दे रही है। उसकी वजह यह है कि जब ये मुसलमानों को समझते नहीं, अब ये खाली सबको कह रहे हैं हम सबको बराबर समझ रहे हैं, कहाँ समझ रहे हैं? अरे मकसद नमाज पढ़ते हो हमारी ठोकर हमारे मारे जा रही है, मस्जिद हमारी तोड़ी जा रही है, तो कहाँ समझ रहे हैं? जो संविधान का कानून है, हम कोई भाजपा के दुश्मन नहीं है।
इन्होंने बात करी ठोकर मारी जाती है, यूपी में कौन सी ठोकर मारी गई थी, वो तो दिल्ली का हादसा था, है ना, और उनपे एक्शन भी हुआ है। और जो एक व्यक्ति अपनी दुकान के अंदर हनुमान चालीसा का पाठ कर रहा था, उसको दुकान के अंदर घुस के मारा था, उस पर नहीं बोल के गए, वो भाग गए।
क्या लग रहा है कौन आ रहा है इस?
मतलब कोई भी आया हमारा क्या होगा, कुछ नहीं, हम तो ऐसी धक्के खा रहे हैं। अब भी कांग्रेस के राज में भी धक्के खा रहे, मोदी के राज में भी।
आपके इलाके में मनोज तिवारी खड़े हैं, वर्तमान सांसद भी है, और उनके सामने इस बार कन्हैया कुमार आ रहा है, क्या लग रहा है, कोई चांस है?
वही आएंगे मनोज तिवारी जी, क्योंकि उन्होंकी छवि अच्छी है, उन्होंने कभी कोई भेदभाव वाली बात नहीं करी किसी के लिए भी, काम अच्छा कर रहे वही आएंगे।
लग रहा है अबकी बार 400 पार हो जाएगा।
वो 400 पार तो नहीं होगा, लेकिन बीजेपी ही आएगी।
दस साल में मोदी जी ने काम किया है क्या, विकास किया है?
नहीं देखो जी, हमारे इलाके में जो है वहाँ तो काम कुछ नहीं हुआ, जो हसन अहमद छोड़ के गया था वही पूरा नहीं हुआ अभी तक, तो और क्या विकास होएगा। तो इसीलिए हमें तो कोई मतलब नहीं, क्योंकि हमें अपने इलाके में चाहिए विकास करने वाला आदमी चाहिए, हमें हमें कोई नहीं चाहिए। जो विकास करे वो आओ, जिसको विकास नहीं करना वो अपने घर जाओ। आएगा मोदी, चाहे चार सौ नहीं आए तीन सौ आए, आएंगे बहुमत से मोदी।
मोदी जी ने बांग्लादेशी और घुसपैठिया जो है, रोहिंग्या मुसलमान है, उन लोगों को बताया कि ये घुसपैठिए हैं। फिर देश का विपक्ष को ओवैसी के इर्द गिर्द घूमने वाले मुसलमानों को मिर्ची क्यों लग गई? उन्होंने तो रोहिंग्या जो बांग्लादेशी है उन्हें बताया था ये घुसपैठिया है।
वही तो सबसे बड़ी विडंबना इस देश की ये है कि कहाँ क्रिमिनल्स को जाता है, कहाँ घुसपैठियों को जाता है, रोहिंग्याओं को कहा जाता है, बांग्लादेशियों को कहा जाता है, पर जो है मिर्ची किसी और को लग जाती है।
आप ये बताइए, अगर उन लोगों को मिर्ची लग रही है उनके नाम पर, तो इसका मतलब कि वो लोग भी देश के लिए खतरा है, वो भी पोटेंशियल टेररिस्ट हुए, वो भी पोटेंशियल क्रिमिनल्स हुए, इसका मतलब यही है। तो जिस जिसको मिर्ची लग रही है हमको उसको भी चिन्हित करने की आवश्यकता है और उसके साथ उस प्रकार का सलूक करना चाहिए। तो ये जो जिस प्रकार की अभी बोली अपनाई है प्रधानमंत्री जी ने, बिल्कुल सही है।
मोदी जी ने रोहिंग्या को, बांग्लादेशियों को बताया था घुसपैठिया, फिर देश के विपक्ष को मिर्ची क्यों लग गई?
विपक्ष को लगेंगे, चोर है ना विपक्ष वाले।
के समर्थन में आकर खड़े हो गए,
हाँ, समर्थन में तो होंगे ना, चोर बाजारी चाहिए ना उन्हें, बाजारी चाहिए ना उन्हें, वोट बैंक चाहिए उन्हें, देश कहीं बाहर में जाओ।
हमारे भाइयों को घुसपैठिया बता।
इनके जो राजनीतिक गुरु हैं सैम पित्रोदा जी, आज क्लियरिफिकेशन कल परसों दे रहे थे कि भैया ऐसा है, ये जो रूल लाई है मैनिफेस्टो में, पचपन परसेंट आपके जायदाद का हिस्सा कमाई का आपके बेटे से काट के दिया जाएगा उसको, यानी आप मर गए तो जो जायदाद ट्रांसफर होती है उसमें से पचपन परसेंट काट के गरीबों को दिया जाएगा।
हाँ, उन्हें वोट बैंक चाहिए, उनकी राजनीति खत्म हो जा रही है ममता बनर्जी की।
गरीबों में किसको दिया जाएगा भाई? हम पाँच, हमारे पैंतालीस और सबके हाथ में ए के फोर्टी सैंतालीस, वो वाला हिस्सा तुम बांटना चाहते हो ना, उसी को टारगेट किया है। आप बताइए, मंगलसूत्र या गहना या जेवर या स्वाभिमान की चीज होती है, ये भी होता है जायदाद में। अगर आप किसी का ये चीजों पे आप टारगेट कर रहे हो, आप मैनिफेस्टो में लेके आ रहे हो और बाद में तिल मिला रहे हो, तो तिल मिला क्यों रहे हो भाई जब मैनिफेस्टो में डाल दिया? खड़गे जी कह रहे हैं कि स्पेशल मोदी जी से मैंने टाइम मांगा है कि भैया ऐसा है मेरे को टाइम दे दो, आप मेरे मैनिफेस्टो को आप कचरा में डाल दो कहीं, तो ये मैनिफेस्टो को टारगेट किया उन्होंने और सही किया है।
कांग्रेस जो है अपने पैर पर कुल्हाड़ी मारती जा रही है, मारती जा रही है और एक दिन ऐसा आएगा खत्म हो जाएगी। आज जैसा बयान सैम पित्रोदा ने दिया है कि भैया जो पारिवारिक संपत्ति है उसमें जो पचपन परसेंट सरकार रख लेगी या उसको बांट देंगे, इससे जो कांग्रेस के जो लंबे समय के पुराने वोटर है ना, वो भी अब वोट नहीं डालेंगे। कांग्रेस के बाद जो थोड़ा बहुत ही वोट शेयर होता था, ठीक है, वो भी वोट नहीं देंगे। और जहां तक बात रही ये तुष्टिकरण की, ये सदैव शुरुआत से ही कांग्रेस पार्टी मुस्लिमों का तुष्टिकरण करती हुई आई है। मैं तो ये कहता हूं कि असदुद्दीन ओवैसी से ज्यादा कोई तुष्टिकरण मुसलमानों की करता है वो तो कांग्रेस पार्टी करती है। आप उनका मैनिफेस्टो देखिए, जैसा मुस्लिम लीग का पहले मैनिफेस्टो हुआ करता था, जो मुस्लिम लीग जो कहा करती थी, आज वही बात कांग्रेस कह रही है। कांग्रेस ये कह रही है कि देश पे संपत्ति पे जो है सभी का अधिकार है। अरे भैया, हमने अपनी मेहनत से कमाया, लोगों ने अपनी मेहनत से कमाया, जो कामचोर है अब वो चीज उसको भी दे दोगे तो कामचोरी तो कामचोरी रहेगा। उसके अंदर कहेंगे तो उसको आत्मनिर्भर बनाने की आवश्यकता है और ये लोग उसको कामचोर बनाने के लिए जा रहे हो। यहाँ मोदी कहते हैं देश में आत्मनिर्भरता लानी है, पर ये कहते हैं नहीं कामचोर बनाना है। तो ये बात कहाँ तक सही है? ऐसा में जो है देश कहाँ जाएगा? ना ये बात करते साइंस एंड टेक्नोलॉजी की, ना ये बात करते खेल की, ना ये बात करते किसी और चीज की। बस इनको जो है मुस्लिम तुष्टिकरण चाहिए और इस तरह की बात गोल मटोल जो है सारी यहाँ पे आके खत्म होती है, सिर्फ अल्पसंख्यकों पर, उसमें भी खासकर मुस्लिमों पर।
हिंदू मुस्लिम के पक्ष में कोई भी मतदान या वोट नहीं होना चाहिए। हिंदुस्तान में सबको अपना अपना अधिकार है, जिसे आप चुने, जिसे बेहतर समझें। अब देखिएगा, आप एक देश का पीएम एक किसी भी समुदाय को टारगेट करके स्पीच देना, वो चीज़ गलत है।
अब तक 10 सालों से सबका साथ सबका विकास वो बोलते आए हैं, उस बयान को तो आप लोग कोट नहीं करते, लेकिन एक बयान को लेकर फिर बैठ जाते हैं। उसमें भी कुछ आ, हमें नहीं लगता कि कुछ गलत पीएम ने कहा है।
नहीं नहीं, सबका साथ सबका विकास कहाँ हुआ बताइए मुझे, कहाँ हुआ है दस साल में बताइए कहाँ हुआ
बीजेपी जो भी योजना लाई है, क्या ये कैटेगरी बनाकर लाई है हिंदुओं के लिए, बाकी को बाकियों के लिए नहीं?
है? लाभ कुछ नहीं है। जहाँ देखिएगा आप देखिएगा बेरोजगारी किसान बहाल है, है बहाल? बताइए। किसान कितना परेशान है यहाँ पर, है? किसानों की पेंशन नहीं इन्होंने लागू करी। किसान दिल्ली के किस दिल्ली की बात नहीं कर रहा मैं, आप आप उत्तर प्रदेश चले जाइए, उत्तर प्रदेश में किसान हाँ जी, मैं यूपी से, मैं भारतीय किसान यूनियन तोमर से जिलाध्यक्ष मुरादाबाद से हूँ।
यूपी से।
यही लाल किला है 2014 में जब प्रधानमंत्री जी ने पहली स्पीच दी थी, शौचालय की बात करी थी, तो विपक्षियों ने मजाक उड़ाया था। मूंछों में हम अंटा दे के चलते थे, हमारी बहन बेटियों के लिए शौचालय नहीं थे। सत्तर सालों में शौचालय नहीं बना पाए थे हम। और साढ़े अठारह हजार गाँव ऐसे थे जहाँ बिजली के खंभे नहीं थे, जहाँ पे लालटेन या मोमबत्ती जला के बच्चे पढ़ाई करते थे। लेकिन वो चीज किसी को दिखाई नहीं दी, मजाक बनाया विपक्षियों ने कि यह कैसा प्रधानमंत्री है, डेवलपमेंट की बात करनी चाहिए, करनी चाहिए। और सबसे बड़ी चीज है, आज मैं एक करोड़ की मुझे नौकरी मिल जाए और मैं सुरक्षित नहीं हूँ, मेरे ऊपर बम गिर जाए आके, देश की सुरक्षा सबसे बड़ी चीज है। यदि आप करोड़पति भी हैं, देश सुरक्षित हाथों में नहीं है, तो उसका मतलब क्या है?
अच्छा भैया, अभी मंच से जो मोदी जी की आप भी बात कर रहे थे, यानी आपने सुना है वो भाषण, उसमें मोदी जी ये कहते हुए पाए जाते हैं कि देश में जो अवैध रूप से आया हुआ घुसपैठिया है, रोहिंग्या है, बांग्लादेशी है, उनको घुसपैठिया बताया है, फिर बाकियों को क्यों मिर्ची लग गई, विपक्ष को क्यों मिर्ची लग गई है?
आप एक समुदाय को टारगेट कर रहे हैं, क्या यहाँ पर अगर घुसपैठिए हैं तो आप क्या कर रहे हैं? आपके दस साल हो गए, आपने दस साल से कुछ नहीं करा। कोई घुसपैठिए नहीं है, ये सरकार की सब मिलीजुली भगत है। अपना चुनाव में अपना एजेंडा लागू करना, सरकार को अपने पब्लिक का ध्यान बटाना, ठीक है? कोई घुसपैठ नहीं है। कैसे घुस जाओगे आप? तो आप विदेश नहीं जा सकते, आप कैसे घुस जाओगे विदेश, बताइए आप।
घुसपैठिया मुसलमान का है, उन्होंने ये नहीं कहा भारत के मुसलमानों को।
यूपीएससी का रिजल्ट देखा आपने? 51 मुस्लिम कैंडिडेट सेलेक्ट हुए हैं, समझ गए?
बढ़े हैं भैया,
इससे पहले इतिहास उठा के देख लो, दस से अगर ज्यादा बड़े हो तो। नहीं, एक मिनट, अब मैं एक बात सुन ली।
देखिए मेरी बात सुनिएगा, ये स्टूडेंट की अपनी मेहनत है, ये अपनी स्टूडेंट की अपनी मेहनत है, ये स्टूडेंट की अपनी मेहनत है।
अब अब अरे यार,
हर साल
क्या मुस्लिम छात्र जागरूक नहीं हुए मोदी सरकार के दस साल में?
इतना स्टडी में या इतने शिक्षा में मुस्लिम आबादी में मतलब जागरूक नहीं थे। अब छात्र पढ़ रहे हैं, अब तैयारी कर रहे हैं, अटेम्प्ट कर रहे हैं क्वेश्चन, उससे नहीं।
ये सरकार का योगदान नहीं है उन्हें जागरूक करने।
सरकार देखो, सरकार अपनी अपनी योजनाएं लागू लाती है, लेकिन सरकार का एग्जाम थोड़ी है। अपनी मेहनत कर रहा है बच्चा, अपने तरीके से अपना यूपीएससी अटेम्प्ट कर रहा है, डीएम बन रहे हैं, एसडीएम बन रहे हैं, है ना?
अपनी मेहनत से कर रहा है, गवर्नमेंट का कोई योगदान नहीं।
नहीं देखिए, गवर्नमेंट का बिल्कुल योगदान है। जो जामिया मिलिया इस्लामिया यूनिवर्सिटी है, वहाँ पर फ्री कोचिंग प्रोवाइड करवाई जाती है, ठीक है, इनको जानकारी होनी चाहिए। साथ ही जो कह रहे हैं कि घुसपैठिया मुसलमानों को बोला, ऐसा नहीं है। जो इक्यावन सिलेक्शन जो हुए, जो भाई साहब बात करती है यूपीएससी में, और वो भी तो मुसलमान है। अगर उनको घुसपैठिया अगर भारत सरकार समझ रही होती तो क्यों देती फिर उनको? कहते हैं नौकरियों में क्यों लेती, सिलेक्शन क्यों देती? अगर ऐसा होता, ऐसी बात नहीं है। घुसपैठिया वो है जो देश के लिए खतरा है, जो नूह में दंगे करते हैं, जो मेवात में दंगे करते हैं, जो 2020 में दिल्ली के अंदर दंगे करते हैं, वो लोग हैं जो हर प्रकार के क्राइम में लिप्त हैं, ठीक है, चाहे वो रेप हो, चाहे वो ड्रग्स का हो, चाहे कोई दूसरा हो, घुसपैठिया उसे कहते हैं। वो जो है देश के लिए खतरा है, केवल केवल उनकी बात कहते हैं। ऐसे नहीं है कि जो व्यक्ति देश के लिए प्रोडक्टिव है, जो देश के योगदान में अपना क्या कहते हैं काम करेगा, उसको जो है कौन निकालने की बात करे, कोई नहीं करेगा। तो सारी बात ये है बस।
घुसपैठिया उसे बताया जो देश विरोधी गतिविधियों में शामिल होता है, उसके बारे में कहा है।
जनता सब जागरूक है, हर बात को समझती है, ऐसी कोई बात नहीं है, ठीक है। हाँ जी बिल्कुल।
अब आप बताइए हमें यूपी का क्या इस वक्त माहौल
पश्चिमी यूपी में चरण चल रहे हैं, लेकिन पश्चिमी यूपी का जो जवाब किसान दे रहा है, किसान जागरूक हो गया है, किसानों ने मान लिया है यूपी में, तो किसान बदलाव चाह रहा, बदलाव होगा।
यूपी में लग रहा है बदलाव। देश का क्या India गठबंधन की सरकार आ रही है,
कोशिश तो यही चल रही है और आएगी।
कितनी सीटें आ जाएगी?
सीट का नहीं कह सकता, लेकिन हाँ बदलाव हो रहा है और सरकार भी बदल रही है।
कांग्रेस का क्या हाल है, क्या लग रहा है?
कांग्रेस नहीं है उसमें, तमाम पार्टियां हैं, एक कांग्रेस ही थोड़ी है, ये तो India गठबंधन है। इसमें जो पश्चिमी यूपी में ताबड़तोड़ जो वोटिंग रही है और जो अच्छा मतलब दिखा है मतदान, बेहतर है, उससे अंदाजा हो जाएगा, बहुत बढ़िया।
ताबड़तोड़ वोटिंग हुई।
आप गलत फहमी में रहो, पाँच दस साल में जो भी काम किया ना
अच्छा, India अगर आ जाती है आपका पीएम कौन हो? डिसाइड कर लेंगे आपस में कौन बनेगा पीएम, तय हो जाएगा। आप लड़ाई नहीं होगा आपस में, तोड़फोड़ नहीं होगा।
नहीं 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 ऐसा था पार्टी में देखिएगा,
अभी कुर्सी तोड़ी गई है दिल्ली में, अभी कुर्सी तोड़ी गई है।
पार्टी देखो झगड़ा हर पार्टी में होता है, हर पार्टी में होता है, मुक्केबाजी भी चलती है भाई साहब। और जो अभी पार्टी के कुछ पदाधिकारी हैं, किसी भी पार्टी के आप चले जाओ, भाजपा में चले जाइए, वहां पे तो कुर्सी है क्या भाई साहब, वहाँ कपड़े फट जाते हैं यार, आप कुर्सी की बात कर रहे हैं भाई साहब। यूपी में भाजपा के कार्यालयों पर कपड़े तक फटे हैं यार,
विपक्ष इतना मजबूत है नहीं, होना चाहिए विपक्ष को मजबूत। ऐसा नहीं है कि मैं किसी एक पार्टी की बात कर रहा हूँ, क्या है विपक्ष भी मजबूत होना चाहिए। अगर विपक्ष मजबूत ना हो तो तानाशाही आ जाएगी। अभी तो चल रही है तानाशाही धीरे धीरे, अगर ये पाँच साल और आ गए।
सही बात है, विपक्ष मजबूत होना चाहिए,
दिन दहाड़े गोली चलती है भाई कोर्ट में यार, लोगों को मार देते, तानाशाही नहीं है तो क्या है यार।
विपक्ष मजबूत होना चाहिए, लेकिन विपक्ष खुद ही तो कमजोर हो रहा है ना।
दिन दहाड़े गोली
पूरी India में विपक्ष के रूप का जो काम कर रही, ना ही कांग्रेस कर पाई है, सिर्फ किसान विपक्ष में खड़ा है। हर जगह दिल्ली तेरह महीने किसानों ने आंदोलन किया, वहां से जीत के गए। और विपक्ष की बात है तो किसान विपक्ष की जगह काम कर रहा है और आगे तक करता रहेगा। ये वो वाला किसान नहीं है, अब जागरूक किसान है। ये पीएम की कुर्सी पे किसान बैठेगा।
किसान बैठेगा पीएम की कुर्सी पर।
बिना किसान के देश क्या पूरा विश्व नहीं चलेगा। अगर आज आप रोटी खा रहे हो तो किसान की तो देन है।
रोहिंग्या है, बांग्लादेशी को घुसपैठिया बता दिया, तो विपक्ष का है तिल मिला गया है।
अगर घुसपैठी है तो सरकार करेगी ना, सरकार का काम है उनको क्या उनकी कार्रवाई है, उनको भाई चेक करो ओरिजिनल कौन है, डुप्लीकेट कौन है, क्यों आ गए, वो तो सरकार।
देश के लोगों की संपत्ति ये किसे देंगे? कांग्रेस का मैनिफेस्टो देखे हैं क्या?
इतना इजी नहीं है, पहले अपना पहले अपना चलाएं ठीक से, ऐसे कैसे बढ़ जाएगा? संपत्ति किसकी, आपकी जेब में आपके पैसे है ना, ये मोबाइल मेरा है ना, ऐसे कैसे बांट देगा कोई?
मैं ये बताना चाहता हूँ, मैं अजय अग्रवाल हूँ, एडवोकेट हूँ, दिल्ली हाई कोर्ट में सीनियर एडवोकेट के नाम से मैं प्रैक्टिस करता हूँ। आज जो भी इलेक्ट्रॉल बॉन्ड और जिस भी तरीके से सीजेआई ने इसको खोला, तो ये क्या खुलना था? ये इतनी आसान तो नहीं था ना। इन्होंने छुपाने का तो भरसक प्रयत्न किया ना। महंगाई, बेरोजगारी, स्वास्थ्य, किस चीज़ में काम हुआ? किसी चीज़ में काम नहीं हुआ। सिर्फ एक दिखावा हुआ। ये प्रचार मंत्री थे और सिर्फ प्रचार के अलावा कुछ नहीं किया। प्रचार से पेट नहीं भरेगा, पेट भरेगा रोटी, कपड़ा और मकान से। आप क्या कह रहे हैं, घुसपैठिया या आपकी अनर्गल संपत्ति बांट दी जाएगी? एक लाइन मैनिफेस्टो के अंदर लिखी हुई है। मैंने पूरे मैनिफेस्टो को बहुत तरीके से अध्ययन किया और उनको घुमा के भी अध्ययन किया कि इसका मतलब क्या निकलता है।
फिर एक प्राइम मिनिस्टर को ऐसा क्यों कहना पड़ गया है?
अब आप सोचिए प्राइम मिनिस्टर को क्यों, बहुत अच्छा सवाल आपका है। प्राइम मिनिस्टर ने इस बात का, जब 102 सीट का चुनाव हो गया तो प्राइम मिनिस्टर ने इस बात का बेस बनाया कि अब लोगों को हिंदू मुस्लिम वाले मुद्दे से 2014 पे ले जाऊं। उनके पास अपना मुद्दा क्या था? उनके पास अपना मुद्दा कोई नहीं है। 2014 पे और 2019 में दोबारा लेके जा रहे हैं, किस लिए? अब हिंदू मुस्लिम और हिंदुस्तान पाकिस्तान के अलावा कुछ नहीं रह गया इनके पास। अरे मुद्दों के ऊपर बात करते हैं ना। मैंने 2014 में ये कहा था, ये करा, 2019 में ये कहा था, ये कर दिया। अब आगे का मेरा मैनिफेस्टो ये है, उसके अंदर मैं ये करूंगा, लेकिन कुछ नहीं हुआ ना। तो ये अनर्गल तरीके से बयानबाजी और जिस तरीके से आज आम आदमी त्रस्त है बुरी तरीके से, जो भी हिटलर शाही तरीके से, डिक्टेटरशिप तरीके से जो ये काम किया जा रहा है। जिस वक्त जनधन खाते की भाई साहब ने बात उठाई, मैं जनधन खाते के बारे में बताता हूँ।
पंद्रह लाख कहाँ है?
जनधन खाते पंद्रह लाख के लिए नहीं खोले गए थे साहब, मैं आपको बता देता हूँ। जनधन खाते सिर्फ इसलिए खोले गए थे कि जी आपका मैं सबका अकाउंट खोलने का ईजी बनाता हूँ। ईजी नहीं बनाया गया, लेकिन नोटबंदी हुई अब तो उसको कह दिया मैंने खाते ऐसे ही नहीं खुलवाए थे। एक रामलीला ग्राउंड में खड़े होके 2014 में मोदी जी ने क्या कह के गए थे कि कोई भी पैसा नोटबंदी में अपना जमा मत कराना, फोन मिलाऊं क्या? क्या हुआ? उन्होंने एक आम आदमी को बेईमान बना दिया, झूठा बना दिया।
एक मिनट आपके पास क्या वाकई मोदी जी सर एक मिनट सुन लीजिए, जवाब सुन लीजिए सर, दो मिनट सर, दो मिनट जवाब सुन लो,
बाबू जी एक मिनट जरा, एक मिनट, अरे सुन लो, अब सुन के जाना, आप अपनी बोल के चल दिए,
वो सुन लिया
बस दो मिनट सर,
आपने अपनी बोल
आपको, मैंने वहां
दो मिनट
के चल दिए।
से लेके वहां
हाँ
सर, दो मिनट,
तक सुन लिया।
बिल्कुल,
ये ये क्या
दो मिनट
हाँ हाँ,
है?
जवाब सुन लो, दो मिनट सर,
अंधभक्त की आंखों से पर्दा नहीं हटाया अंधभक्त की आंखों से पर्दा नहीं हटाया, अंधभक्त की आंखों से,
तो जवाब सुन लीजिए ना सर। आप सर सुनिए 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 सुनिए, आपकी बातें इन्होंने सुना है ना, आपकी बातें सुना है,
बाबू जी एक मिनट, एक मिनट, हम एक मिनट जरा, एक मिनट, मैं अंधभक्त हूँ या चमचा है, या चमचा है, हम अंधभक्त हैं।
नहीं नहीं नहीं, अंधभक्त, मैं इनकी वहां से सुनता चमचा जरूर है, लेकिन चमचा कब हुआ? मैं 2014 से पहले मोदी जी को बहुत पसंद करता था गुजरात में।
आपने कहा इन्होंने सुना, अभी ये कह रहे हैं आप सुन लीजिए।
उस वक्त वहां से इनको, सर मैं इनको वहां से सुनता आ रहा हूँ, मैं इनको वहां से सुनता आ रहा हूँ और खड़ा होकर दूर होकर सारा सुना मैंने।
पहले पूरी बात अध्ययन है।
ये कहाँ पर है? मैं चमचा बताया इन्होंने, बिल्कुल बताया। मैं 2014 तक, मैं एक व्यापारी आदमी भी हूँ, मैंने वहां से जब व्यापार शुरू किया पूरा टाइम जनसंघ को, बीजेपी को, जनता दल को, 77 के अंदर मोरारजी देसाई को, इन्हीं को वोट दिया और आंखें बंद करके वोट दे के आते थे। और 2014 में मैं मोदी जी का फैन था। जिस वक्त 8 नवंबर 2016 को नोटबंदी की गई, मैं 12 जनवरी तक मोदी जी का फैन था कि यार ये बंदा बहुत बढ़िया प्राइम मिनिस्टर हिंदुस्तान को मिला है, जो फैसला लेता है, जो भी अपने वित्त मंत्रालय तक को कॉन्फिडेंस में नहीं लेता, इसे कहते हैं डिक्टेटरशिप, इसे कहते हैं ये जरूरत है हिंदुस्तान की।
लेकिन जब 12 नवंबर के बाद, जब उसके बाद मेरा जैसा इंसान भी लाइनों में लगा, धक्के खाए, मेरे नाम से तीन केस कमला मार्केट थाने में दर्ज हैं, बैंकों में हम लाइनों में लगे और धक्के खाए, बुरे हाल हमारे मचे।
चलिए, आपने बहुत सारी बातें गिनाई, अब सुन लीजिए, जवाब सुन के जाइए।
इनका सुनकर गया हूँ जी, मैंने बहुत वहां से लेके वहां तक सुना है, कोई सुनने का फायदा नहीं।
हाँ, इन्होंने आरोप लगाया पहले चरण में मोदी जी पिछड़ गए, बीजेपी पिछड़ गई, इसलिए मंच से ऐसे ऐसे बयान दे रहे हैं।
ऐसा है भाई साहब, मोदी जी ने ये जो बयान दिया है क्या अपनी मर्जी से दिया है या कांग्रेस के मैनिफेस्टो से वो पढ़ के दिया है? अरे एक मिनट, अरे एक मिनट भाई,
मोदी जी तो मन में जो आता है वो बोलते हैं, मोदी जी जिसको कहते हैं वो करते हैं। मोदी जी, मोदी जी किसी की सुनते नहीं है, मोदी जी सुनते हैं, सोचते हैं कि मैं ही सही हूँ।
अरे एक मिनट यार भाई, एक मिनट, अरे भाई आप इतनी देर बोल रहे, मैं खामोश रहा ना, मैं इतनी देर खामोश रहा, भाग गए। अब उन्होंने अपनी मर्जी से कहा जा कांग्रेस का मैनिफेस्टो पढ़ के बोले, कांग्रेस के मैनिफेस्टो में ये सब है तो उन्होंने बोला। आज तीन महीने से पूरा का पूरा विपक्ष भाजपा के ऊपर और मोदी के ऊपर लगातार अग्नि बम बरसा रहा है कि अगर भाजपा आ गई तो चुनाव दोबारा नहीं होंगे, भाजपा आ गई तो संविधान खत्म कर देगी, भाजपा आ गई तो लोकतंत्र खत्म कर देगी। अरे यार एक मिनट चुप रहा यार। पंद्रह दिन पहले मोदी जी ने भरे मंच पे घोषणा की कि अगर बाबा साहब खुद भी जमीन पे दोबारा आ जाएं तो वो भी संविधान को नहीं बदल सकते। की ना की उन्होंने घोषणा। जब इतनी बात देश का प्रधानमंत्री कह रहा है और फिर भी तुम उसके ऊपर बोलोगे कि ये संविधान बदल देगा, तानाशाही आ जाएगी, चुनाव नहीं होंगे, तुमने अपने बाण चलाए, उसने एक अपना ब्रह्मास्त्र चला दिया।
झूठा नैरेटिव सेट करने की कोशिश देश का विपक्ष कर रहा है।
बिल्कुल कर रहा है। 2019 में भी यही था, भाजपा आ गई तो इलेक्शन नहीं होंगे, भाजपा आ गई तो लोकतंत्र खत्म हो जाए। कहाँ हुआ? फिर से इलेक्शन हो रहे हैं। 2014 में इन्होंने बोला था चाय वाला, मोदी जबरदस्त जीत के आए। 2019 में बोला चोर है, मोदी और जबरदस्त जीत के आए। 2024 में इन्होंने पनौती नाम रखा है, इनको पनौती लगने वाली है।
कांग्रेस का घोषणा पत्र कैसे देखते हैं? क्यों आखिर कांग्रेस को ये सब चीजों का जिक्र करना पड़ रहा है अपने घोषणा पत्र?
यहाँ पे कौन लोग खड़े हैं कौन नहीं मुझे नहीं मालूम। खुली बात कह रहा हूँ, कांग्रेस हिंदू विरोधी है और मोदी हिंदू समर्थक हैं।